क्या कल्पना_चावला की तरह भारत की एक और बेटी नासा की गलतियों के चलते दुनिया छोड़कर जाने वाली है? क्या अंतरिक्ष में ही एक और बहादुर बेटी को भारत खो देगा? क्या sunita williams अब कभी धरती पर नहीं आ पाएंगी? क्या नासा के वैज्ञानिकों ने जानबूझकर sunita williams को मरने के लिए आईएसएस में हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दिया है? दोस्तों, ऐसे सवाल आज हर एक भारतीय के हैं जो भारत से प्यार करता है। हर कोई जानना चाहता है कि sunita williams धरती पर कब आएंगी, और यह सवाल उठना भी लाजमी है क्योंकि इस वक्त sunita williams को लेकर बहुत ही बुरी खबर आ रही है। दोस्तों, आज हम sunita williams के बारे में हर एक छोटी बड़ी चीज जानेंगे कि कैसे वो आठ दिन के लिए आईएसएस में गई थी और अभी तक लौट कर नहीं आई, और अगर वो धरती पर आएंगी तो कब आएंगी। अंतरिक्ष में बिगड़ी sunita williams की तबीयत। एक सौ पचास दिनों से आईएसएस पर फंसी sunita williams पर मंडरा रहा है गहरा संकट। अगर जल्द ही कुछ नहीं किया गया तो जा सकती है सुनीता की जान। नासा के घर वापसी मिशन का नहीं है कोई नामो निशान। क्या कल्पना_चावला की तरह भारत अपनी इस बेटी को भी खो देगा या अमेरिका बनाएगा कोई अर्जेंट प्लान? जी हां दोस्तों, इस वक्त अंतरिक्ष से एक बहुत ही बुरी खबर आ रही है। भारतीय मूल की नासा Astronaut Sunita Williams की सेहत लगातार बिगड़ती जा रही है, जो कि बड़ी चिंता का विषय बन चुका है। दरअसल पांच जून के दिन धरती से उड़ान भरकर अंतरिक्ष में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर पहुंची Astronaut Sunita Williams और बैरी विल्मोर तेरह जून के दिन वापस धरती पर लौटने वाले थे। यानी उनका मिशन सिर्फ आठ दिनों का था, लेकिन नासा ने उन्हें जिस स्टार लाइन कैप्सूल से भेजा था उसमें एक के बाद एक दर्जनों खराबी आने लगी। इसलिए नासा के वैज्ञानिक स्पेस क्राफ्ट को दोनों एस्ट्रोनॉट के बिना खाली ही धरती पर वापस ले आए और पिछले पांच महीनों से सुनीता अंतरिक्ष में फंस गई हैं और अब सुनीता की लेटेस्ट तस्वीरें वायरल हुई हैं। पूरी दुनिया इसे देखकर दंग रह गई। एक्सपर्ट्स ने तो यह तक कह दिया है कि सुनीता के शरीर में अब सिर्फ हड्डियों का ढांचा ही बचा है और जल्द ही कोई एक्शन नहीं लिया गया तो अंतरिक्ष में उनकी मौत भी हो सकती है। दोस्तों, इस खबर ने तो हर किसी को हैरान और परेशान कर दिया है। हर कोई नासा पर सवाल उठा रहा है। दोस्तों, हम वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अगर आप भी sunita williams को भारत की सबसे बहादुर बेटी मानते हैं तो कमेंट में उनके लिए दो शब्द जरूर लिखें और इस वीडियो को अंत तक देखें। दोस्तों, बैरी विल्मोर के मुकाबले sunita williams की तबीयत इतनी ज्यादा क्यों बिगड़ रही है? क्या नासा उन्हें ठीक करने के लिए कोई एक्शन ले रहा है? आखिर कब हो पाएगी sunita williams की घर वापसी? चलिए जानते हैं।
दोस्तों, अट्ठावन वर्षीय Sunita Williams international space station में रोजाना जंग लड़ रही हैं। जिंदा रहने की जंग, स्वस्थ रहने की जंग और अपने हौसले को बनाए रखने की जंग। लेकिन दुनिया को उनकी बिगड़ी सेहत का पता तब लगा जब उनकी रिसेंट फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। स्क्रीन पर दिख रही सुनीता की इन दोनों तस्वीरों में सिर्फ चार महीने का फर्क है, लेकिन इन चार महीनों में सुनीता की सेहत काफी कमजोर हो चुकी है। वो काफी दुबली पतली दिख रही हैं। उनके गाल पिचक गए हैं, आंख अंदर धंस गई है और शरीर हड्डियों के ढांचे जैसा दिखाई दे रहा है। इस रैपिड वेट लॉस की वजह से सुनीता को ब्लड प्रेशर, कमजोरी, थकान, आलस और नींद ना आने जैसी कई बड़ी बीमारियां होने लगी हैं। अब इस तस्वीर में सुनीता मुस्कुरा रही हैं, अपने साथी एस्ट्रोनॉट के साथ बातें करते हुए नाश्ता कर रही हैं, लेकिन इसकी मुस्कुराहट के पीछे का दर्द हर कोई देख पा रहा है। इस मिशन पर बेहद करीबी से नजर रखने वाले खुद नासा के कर्मचारी का अमेरिकी अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट में एक चिंतित कर देने वाला बयान छपा है, जिसमें उन्होंने कहा है कि सुनीता अब केवल हड्डियों का और चमड़ी का ढांचा रह गई हैं। यह एक वास्तविक चिंता का विषय है और हर कोई इसे गंभीरता से ले रहा है। उन्होंने आगे कहा है कि अब नासा का प्राथमिक सुनीता के वजन को स्थिर करना और उम्मीद है कि स्थिति में बदलाव आएगा। लेकिन अब सवाल है कि सुनीता विलियम की तबीयत इतनी क्यों बिगड़ रही है? धरती से 400 किलोमीटर की ऊंचाई पर मौजूद इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर फंसी सुनीता की उम्र अब अट्ठावन वर्ष हो चुकी है और सिर्फ आठ दिन के लिए मिशन पर गई सुनीता इतने लंबे SpaceMission के लिए तैयार नहीं थी, क्योंकि उन्होंने इतने बड़े मिशन के लिए ट्रेनिंग भी नहीं ली थी और बढ़ती उम्र की वजह से यह मिशन उनके लिए फिजिकली और मेंटली काफी चैलेंजिंग साबित हो रहा है, जिसकी शुरुआत अंतरिक्ष में फंसे रहने के दो महीने में हो चुकी थी। सुनीता अंतरिक्ष में आंख की बीमारी से परेशान थी। दरअसल अंतरिक्ष की माइक्रोग्रेविटी की वजह से बॉडी में फ्लूइड ऊपर की तरफ जरूरत से ज्यादा मात्रा में आने लगता है, जिससे आंखों में फ्लूइड की मात्रा बढ़ती है और देखने में धुंधलापन आने लगता है। साथ ही आंखों के स्ट्रक्चर में भी बदलाव होता है और ज्यादा इफेक्ट हुआ तो आगे चलकर बड़ी परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है, जैसे कि आंख की रोशनी हमेशा हमेशा के लिए चले जाना। लेकिन सुनीता ने इस चुनौती का सामना किया और उनकी आंख धीरे धीरे ठीक होने लगी। लेकिन यह तो सिर्फ समस्याओं की शुरुआत थी। जी हां, कुछ समय में सुनीता का वजन काफी रैपिडली कम होने लगा। उनके शरीर में कमजोरी आने लगी। दरअसल पृथ्वी पर ग्रेविटी की वजह से शरीर पर कांस्टेंट प्रेशर पड़ता है, जिससे हमारी मांसपेशियां और हड्डियां मजबूत बनी रहती हैं। लेकिन अंतरिक्ष की माइक्रोग्रेविटी में एस्ट्रोनॉट की बॉडी हवा में फ्लोट करती है, जिस वजह से मसल्स और हड्डियों की एक्सरसाइज नहीं हो पाती। इसी वजह से एस्ट्रोनॉट्स महीने में एक परसेंट बोन मास और हफ्ते में बीस परसेंट तक मसल डेंसिटी खो सकते हैं और सुनीता के साथ यही हो रहा है।
इतनी अधिक ऊंचाई पर रहने से उनके शरीर में तनाव बढ़ रहा है, जिससे उनकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स की कमी हो रही है। वहीं 2013 में हुई एक स्टडी के मुताबिक मेटाबॉलिज्म में तब्दीली की वजह से लेडी एस्ट्रोनॉट के मसल्स को मेल एस्ट्रोनॉट के मुकाबले ज्यादा नुकसान झेलना पड़ता है, जिसका सामना करने के लिए एक सिंपल फॉर्मुलेशन है। यह सिंपल इक्वेशन है जिसके मुताबिक आप धरती पर जितनी कैलोरीज खाते हैं, अपने वजन को मेंटेन करने के लिए आपको अंतरिक्ष में उससे दोगुनी कैलोरीज को इंटेक करना पड़ता है, जिससे आपकी बॉडी अपना मसल मास मेंटेन कर सके। यानी सुनीता को अंतरिक्ष में कम से कम 4000 से 5000 कैलोरीज का कंजम्पशन करना पड़ेगा ताकि वह अगले तीन महीने से अपने इस कम होने वाले वजन को मेंटेन कर सकें। और अगर ऐसा नहीं हुआ तो उनका वजन और कम होने लगेगा, जो बड़ी चिंता का विषय है। यहां गौर करने वाली बात यह है कि मसल मास और बोन डेंसिटी को बनाए रखने के लिए आईएसएस पर एस्ट्रोनॉट्स को हर दिन दो से तीन घंटे वर्कआउट भी करना पड़ता है, जिसमें ट्रेडमिल और साइकिलिंग शामिल है। यह वर्कआउट उनके मसल्स और हड्डियों को सक्रिय और तंदुरुस्त बनाए रखने में मदद करता है। ऐसे में अगर पर्याप्त कैलोरीज नहीं ली जाए और वर्कआउट में कैलोरीज बर्न हो जाए तो फिर वजन में गिरावट और तेज हो सकती है। इसीलिए ज्यादा कैलोरीज लेना और वर्कआउट करना दोनों काम सही मात्रा में करना जरूरी है। लेकिन यहां दिक्कत है खाना, क्योंकि माइक्रोग्रेविटी में खाना और उसे पचाना काफी मुश्किल होता है। SpaceMission के दौरान अंतरिक्ष यात्रियों के अलग-अलग तरीकों का सूखा और फ्रोजन भोजन दिया जाता है। डिब्बे और पाउच में मछली या चिकन जैसे थर्मोस्टेबलाइज्ड फूड खाए जाते हैं। इसके साथ ही सूखे नट्स और कुकीज के अलावा पाउडर वाले पेय पदार्थ भी अंतरिक्ष यात्रियों को दिए जाते हैं और एस्ट्रोनॉट्स को दिन में कम से कम तीन बार भोजन करना पड़ता है। लेकिन जमे हुए भोजन में सिर्फ गर्म पानी डालकर खाना काफी बड़ा चैलेंज है, क्योंकि खाने में कितने भी प्रिजर्वेटिव्स क्यों ना डाले जाएं, उसकी फ्रेशनेस तो चली ही जाती है। इसके अलावा उनका खाना भी उनकी तरह हवा में लहराता रहता है, इसलिए खाना चबाना और निगलना भी कठिन होता है। वहीं दिन में पर्याप्त मात्रा में पानी पीना भी एक बड़ा टास्क है। ऐसे में स्पेस एजेंसीज अपने सभी एस्ट्रोनॉट्स की डाइट को रेगुलर ट्रैक करती है, लेकिन हैरानी की बात यह है कि इतनी ट्रैकिंग के बावजूद सुनीता की हालत इतनी बिगड़ गई है जिससे नासा पर कई सवाल खड़े होते हैं। इसके अलावा वहीं अंतरिक्ष में एस्ट्रोनॉट्स को कई साइकोलॉजिकल चैलेंज का भी सामना करना पड़ता है, जैसे कि उनकी बाहरी दुनिया से संपर्क का टूटना और आईएसएस पर ज्यादा घूमने की जगह नहीं है, इसलिए उन्हें अकेलापन महसूस होता है, जिससे तनाव बढ़ता है।
इन सभी कारणों की वजह से सुनीता और बैरी की जल्द घर वापसी जरूरी है, लेकिन 150 दिन तो बीत गए। स्टार लाइन कैप्सूल भी खाली वापस आ गया और सुनीता के घर वापसी मिशन का अब तक कोई नामो निशान नहीं है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर कब सुनीता की घर वापसी होगी और क्या sunita williams और बैरी विल्मोर कभी वापस आ पाएंगे या नहीं? तो इसका जवाब है हाँ, उन्हें वापस तो लाया जाएगा, लेकिन पूरे तीन महीने के बाद। दरअसल अगस्त महीने में एलन मस्क की company SpaceX का ड्रैगन क्रू मिशन लॉन्च होने वाला था, लेकिन नासा ने इसके लॉन्च को एक महीने डिले करवाया। इसमें sunita williams और बैरी विल्मोर की वापसी की सुविधाओं को अरेंज किया गया है। दरअसल SpaceX के इस अंतरिक्ष यान में सात लोगों की सिटिंग कैपेसिटी है और इस वक्त सिर्फ चार एस्ट्रोनॉट्स ही इसमें सवार होकर आईएसएस पर पहुंचे हैं। ऐसे में सुनीता और बैरी विल्मोर को इसमें बिठाकर वापस लाया जाएगा, यानी अगले साल फरवरी में sunita williams की घर वापसी होगी, जिसमें अभी भी तीन महीने का समय बाकी है और यही लंबा समय एक बड़ी समस्या है। अंतरिक्ष में तीन महीने गुजारना सुनीता के सामने सबसे बड़ी चुनौती है। सोचने वाली बात यह है कि अगर सुनीता की तबीयत और ज्यादा बिगड़ती है तो क्या अमेरिका कोई एक्शन लेगा? क्या उन्हें फरवरी से पहले वहां से निकाला जाएगा? सवाल कई हैं, लेकिन नासा के वैज्ञानिक अब भी चुप्पी साधे हुए हैं। आखिर में हम आपसे बस इतना कहना चाहेंगे कि कमेंट में sunita williams और बैरी विल्मोर की घर वापसी के लिए दुआ जरूर कीजिए। क्या पता आप में से किसी की दुआ लग जाए और सुनीता की तबीयत में सुधार होने के साथ उनकी सही सलामत वापसी सुनिश्चित हो जाए। यह जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और sunita williams की घर वापसी से जुड़े अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें।